Garib versus Amir का घर। अयोध्या नाम के गांव में सुखराम नाम के व्यक्ति के श्रीधर और श्रीकर नाम के दो बेटे थे। श्रीकर बहुत समझदार था, लेकिन श्रीधर और उसकी पत्नी फिजूल खर्ची करते थे। एक दिन शराब पीकर घर लौट रहे श्रीधर से सुखराम,
अरे कमबख्त, कभी तूने ये भी सोचा है कि तेरे बीवी बच्चे हैं? अरे अपने भाई से सीखो, जायदाद के बंटवारा होने के बाद उसने कितने पैसे कमाए हैं। इतना ही नहीं, बहुत बढ़िया घर बना रहा है, आधा घर पानी में और आधा घर जमीन पर।
तो मैं क्या करूं? अब देखो, हर बार मैं जब पीकर आता हूं तुम मुझे यूं तंग करते रहोगे तो मैं ये भी नहीं देखूंगा कि तुम मेरे पिताजी हो। मैं तुझे कुत्ते की तरह काट काट कर चबा जाऊंगा, कह देता हूँ। वाह वाह। ये बात सुनकर श्रीधर की पत्नी जानकी,
भाऊजी आजकल ये पागल हो गए हैं, नहीं तो बड़े छोटे की समझ ही नहीं है। आजकल इन्होंने शराब भी पीना शुरू कर दिया है, मुझे कुछ भी खरीद कर नहीं देते।
अरे देखो, मेरी मर्जी है, मैं पीऊंगा। वैसे शराब की बोतल 1000 रुपए की है, पर तेरी साड़ी तो 30,000 से शुरू होती है। अरे अभी तुम्हारे पास 5-6 साड़ियां हैं, क्या ये काफी नहीं है? अरे मुझे आराम से शराब भी नहीं पीने देते।
अरे औरतों के लिए ट्रक भर तो क्या, टाइटैनिक भर कर भी साड़ियाँ हो तो काफी नहीं है। मुझे साड़ी खरीदनी है, पैसे देते हो या नहीं?
ऐसा कह रही थी कि तभी श्रीकर वहां आया। श्रीकर अपने पिताजी से, पिताजी हमारा नया घर तैयार हो गया है, आप आकर वहां हमारे साथ रहिए।
थोड़े दिन बाद आता हूँ बेटा। अब जब मैं यहाँ हूँ तभी ये इतने नाटक कर रहा है, अगर मैं यहाँ नहीं रहा तो अपने बीवी और बच्चों को सड़क पर ला देगा ये।
तब श्रीधर श्रीकर से, हेलो मेरे बड़े भाई, तुम अपने नए घर में मुझे नहीं बुलाओगे? कहते हैं कि नए घर को शराबी का आशीर्वाद मिले तो बहुत अच्छा होता है। इतना ही नहीं, उसकी नजर भी उतर जाती है। इसलिए तुम ना भी बुलाओ तो मैं आऊंगा, आकर मैं तुम्हें बस आशीर्वाद करूंगा। अगले दिन सुखराम, श्रीधर, जानकी उनकी बेटी कीर्ति के साथ श्रीकर के घर गए। वहां सब उस बढ़िया घर को हैरान होकर देख रहे थे।
अजी देखा, घर कितना आलीशान है, ऐसा लगता है किसी जादुई दुनिया में आ गए हैं। लगता है घर के अंदर समुंदर आ गया है। कुछ भी कहो, जेठानी को देखकर जलन सी होती है। अब तो बस दीदी साड़ियाँ ही साड़ियाँ खरीदेगी और ढेर सारे गहने पहनेगी।
ये बातें सुनकर श्रीकर की पत्नी वैदेही,
अरे बहन तुम चिंता ना करो, तुम्हारे पति भी ऐसा आलीशान घर बनाएंगे। ये घर तो कुछ भी नहीं है, तुम्हारे घर को हम हैरान होकर देखेंगे।
बिल्कुल सही कहा भाभी जी, आप कह रहे हो कि बनाएंगे। अरे मैंने तो ऑलरेडी खरीद लिया है भाभी, हमारे घर का गृह प्रवेश कल ही है, आप सबको आना होगा।
अरे तूने नया घर खरीदा कब? यानी रोज शराब पीते हो फिर भी तुम पैसे बचाते हो। वेरी गुड बेटा, मैंने तुम्हें गलत आंका था।
अरे देखो पिताजी, ये बचत वचत जैसे गालियां मेरे सामने ना देना। तुम सब जल्दी घर आ जाओ, मैंने उसमें तुम्हारे लिए भी एक कमरा बनाया है, वो कोई साधारण कमरा नहीं है। अरे तुम बस पानी में तैरते रहोगे पिताजी, बस मौज करो।
अगर बापूजी मौज करेंगे मैं तो बस ऐश कर सकती हूँ, क्यों है ना? जरा बताओ तो सही अपना घर कैसा है, प्लीज प्लीज बस थोड़ा सा बता दो, बाकी मैं कल्पना कर लूंगी।
अरे कर लो कर लो, अच्छी तरह कल्पना कर लो। जानती हो अपना घर होगा कैसे? हा? अब ये घर पानी के ऊपर है, अपने घर के अंदर ही पानी होगा। <laughs> सारे सामान घर के अंदर पानी में तैर रहे होंगे। अगर हमने अपना घर देख लिया तो हमें तो भूख भी नहीं लगेगी।
अच्छा, अरे मुझसे और नहीं सहा जाता, जरा जल्दी चलो, घर जाकर देखना है मुझे।
ठीक है, अभी ले चलता हूँ सबको, चलो। कहकर सबको एक पानी में तैर रहे झोपड़ी के पास ले गया। अब बाढ़ के कारण घर के अंदर पानी आ गया था और घर के सारे सामान पानी में तैर रहे थे। ये देखकर सुखराम,
अरे कमबख्त, यहाँ कहाँ ले आए? ऊपर से बाढ़ का सारा पानी घर के अंदर आ गया है। अरे यहाँ कौन रहेगा?
मैंने क्या कहा था पिताजी? अरे तुम्हारे बहू के साड़ियों और गहनों के लिए मेरे बहुत उधार हो गया है। अब उधार चुकाने के लिए अपना वो पुराना घर, इसके गहने, साड़ियां सब बेचा और ये घर खरीदा है। तो अब से हमें पसंद हो या ना हो, हमें यहीं रहना होगा। जाओ आप अपने कमरे में जाके सो जाओ।
अरे शराबी कमीने, अरे तेरे उधार चुकाने के लिए मेरे साड़ियाँ और गहने सब बेच दिए और इस घर में रहने को कहते हो। अरे कमीने, मेरी साड़ियाँ और गहने ना हो उस घर में मैं कैसे रहूंगी? हे भगवान, अब मैं यहाँ नहीं रहने वाली, मैं मायके चली जाऊंगी।
देखा पिताजी, मुझे उल्लू बना के कैसी कैसी बातें सुना रही है। जब मैं उसे साड़ियां खरीद के देता था, गहने खरीद कर देता था, तब मैं भगवान था, पर अब मुझे गाली दे रही है। देखो पिताजी, कम से कम आप तो उसे समझाओ। अब नए घर में नारियल फोड़ के खाना बनाने के लिए कहूँ पिताजी।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, नारियल फोड़ूंगी तुम्हारे सर पर। अरे तुम पैसे तो बचा नहीं सकते, तो तुम्हें क्या जरूरत है पत्नी और बच्चों की।
कहकर अपनी बेटी को लेकर वहां से चली गई। जानकी के जाने के बाद श्रीधर से सुखराम।
अरे बेटे, तुम कैसे रहते थे, अब तुम्हारा ये क्या हाल हो गया है बेटा? मैंने सोचा था कि तुम्हारा भविष्य बहुत उज्जवल है और तुम तो अपने पत्नी और बच्चों को रास्ते में ले आए।
तभी पास खड़ा श्रीकर, पिताजी आप चिंता ना करो, ये सब जानकी को सबक सिखाने के लिए मैंने और भाई ने मिलकर ये नाटक किया है। अब जिस घर का गृह प्रवेश हुआ था वो घर श्रीधर का बनाया हुआ है, मेरा घर भी वैसा ही है। ये बात आपके और जानकी के अलावा सबको पता है।
अब शुक्र है भाई, मैं तो टेंशन से ही मर जाता। अब जानकी को अपने मायके में जितने दिन रहना चाहती है रहने दो, जब वो बदल जाएगी तब उसे घर ले आते हैं।